नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम सिंहासन के संग्राम में। मैं हूं आपके साथ हेमंत कुमार। बीजेपी सत्ता परिवर्तन के लिए परिवर्तन रथ यात्रा पर काम कर रही है, तो वहीं कांग्रेस ने जमीनी स्तर पर टिकट बंटवारे की प्रक्रिया को शुरू किया है। कार्यकर्ताओं में नया जोश भर दिया है। उम्मीद की जाने लगी है कि वंशवाद का सबसे बड़ा आरोप झेलने वाली कांग्रेस पार्टी शायद इस बार जमीन से जुड़े कार्यकर्ताओं को चुनावी किस्मत आजमाने का मौका दे सकती है। लेकिन कांग्रेस की इस क्रांतिकारी पहल को लेकर सबसे ज्यादा आशंका उन नेताओं को है जिनकी उम्र काफी ज्यादा हो चुकी है। प्रदेश में चल रही सियासी घटनाओं और सियासी चिंतन को समेटे हमारा एक खास कार्यक्रम सिंहासन का संग्राम देखिए।
ये कोई व्यक्तिगत एजेंडा मेरा नहीं है, ये एजेंडा राजस्थान वासी होना चाहिए, तब जाकर के मिशन 2030 कामयाब होगा।
से वो नकल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो तो शासन में आ ही नहीं रहे हैं ना।
तो सबसे पहले आज बात करते हैं राजस्थान में बीजेपी की चुनावी तैयारियों को लेकर के, जिसमें राजस्थान के चुनावों का यूपी कनेक्शन नजर आ रहा है। यूपी में सफल बीजेपी सरकार और वहां के तौर तरीकों को बीजेपी राजस्थान समेत अन्य राज्यों में भी आजमा रही है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मंत्री को राजस्थान में प्रचार प्रसार का प्रभारी बनाया गया। आपको बता दें कि यूपी के पूर्व मंत्री श्रीकांत शर्मा को राजस्थान की जिम्मेदारी सौंपी गई है। उत्तर प्रदेश के मथुरा से श्रीकांत शर्मा आते हैं, मतलब यह साफ है कि यूपी अब ब्रज से जुड़ा हुआ राजस्थान के हर इलाके पर बीजेपी को इससे फायदा होगा। वैसे भी श्रीकांत शर्मा काफी वक्त तक बीजेपी के प्रवक्ता रह चुके हैं। आपको यह भी बता दें कि उत्तर प्रदेश के कई विधायकों को राजस्थान में सीटों की ग्राउंड रिपोर्ट तैयार करने में भी लगाया गया है। तो बीजेपी अब तैयारियों को धार देती हुई नजर आ रही है और इस कड़ी में श्रीकांत शर्मा को एक अहम जिम्मेदारी दी गई है। चुनावी प्रचार प्रसार की जिम्मेदारी उनके कंधों पर होगी, वे इसे लीड करेंगे। उत्तर प्रदेश और राजस्थान किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी यूपी में जिस तरीके की सफलता पाई थी, ज्यादातर सीटें जीत करके, उसके बाद अब राजस्थान की बारी है। तो राजस्थान में वही फॉर्मूला है, वो लगाने जा रही है बीजेपी और इसके लिए श्रीकांत शर्मा जिनको अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है, तो वे प्रचार प्रसार की जिम्मेदारी चुनाव के दौरान देखेंगे। श्रीकांत शर्मा और काफी अनुभवी नेता हैं, पूर्व मंत्री हैं उत्तर प्रदेश के और साथ ही साथ राष्ट्रीय प्रवक्ता रह चुके हैं बीजेपी के। अब उनको महत्वपूर्ण जिम्मेदारी राजस्थान में दी गई है। तो सियासत और यात्रा का बड़ा पुराना संबंध है। बीजेपी को भी लग रहा है कि राजस्थान में सत्ता वापसी का जो लक्ष्य है वो यात्रा के जरिए हासिल किया जा सकता है। रिपोर्ट देखिए।
परिवर्तन से परिवर्तन का अभियान, सत्ता में वापसी का पुख्ता प्लान, चारों दिशाओं से वार को तैयार, यात्रा के जरिए दिग्गज भरेंगे हुंकार। का घमासान पूरे परवान पर आ गया है। सत्ता की इस लड़ाई में प्रदेश के दोनों प्रमुख दल पूरे दमखम के साथ उतर चुके हैं। कांग्रेस मिशन रिपीट का लक्ष्य हासिल करने के लिए योजनाओं का दाव खेल रही है, तो बीजेपी सत्ता में वापसी के लिए नए नए प्लान तैयार कर रही है। कांग्रेस को मात देने के लिए अब बीजेपी परिवर्तन का नया हथियार लेकर मैदान में उतरने वाली है और चारों दिशाओं से वार का पुख्ता प्लान तैयार किया है।
राजस्थान के सियासी रण में बीजेपी अपने शीर्ष नेताओं को चुनावी कैंपेन को धार देने का दारोमदार सौंपने जा रही है। लिहाजा बीजेपी प्रदेश के 4 बड़े धार्मिक स्थलों से परिवर्तन यात्रा का आगाज करने वाली है, जो कि सूबे की सभी 200 विधानसभा सीटों से होकर गुजरेगी।
जी हां, सत्ता वापसी के लक्ष्य के साथ बीजेपी राजस्थान में परिवर्तन यात्राओं की शुरुआत करने वाली है। इसके लिए जगह और तारीखें तय कर ली गई है। चारों दिशाओं से निकाली जाने वाली यात्राओं में पहली यात्रा का आरंभ 2 सितंबर को सवाई माधोपुर जिले के रणथंभौर के त्रिनेत्र गणेश मंदिर से होगा। इस यात्रा को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हरी झंडी दिखाएंगे। ये परिवर्तन यात्रा सूबे की 47 विधानसभा सीटों से होकर गुजरेगी, जिसका नेतृत्व पूर्व सीएम vasundhara raje करेंगी, जबकि यात्रा के प्रबंधन की जिम्मेदारी पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण चतुर्वेदी के साथ साथ मोतीलाल मीणा, जितेंद्र गोठवाल, नारायण मीणा को दी गई है। वहीं दूसरी यात्रा की शुरुआत ठीक एक दिन बाद यानी 3 सितंबर को डूंगरपुर जिले के प्रसिद्ध बेणेश्वर धाम से होगी। यहां से शुरू होने वाली यात्रा प्रदेश की 52 सीटों से होकर गुजरेगी। इस परिवर्तन यात्रा को बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा हरी झंडी दिखाएंगे। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष cp joshi के नेतृत्व में निकाली जाने वाली इस यात्रा के प्रबंधन का जिम्मा चुन्नीलाल गरासिया, दामोदर अग्रवाल और सुशील कटारा को दिया गया है।
बात तीसरी यात्रा की करें तो इसका शुभारंभ 4 सितंबर को भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर जैसलमेर जिले में स्थित जन जन के आस्था के केंद्र रामदेवरा से होगा। रामदेवरा से शुरू होने वाली यात्रा प्रदेश के 51 विधानसभा सीटों से गुजरेगी। इस यात्रा को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हरी झंडी दिखाएंगे और इस यात्रा का नेतृत्व केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत करेंगे। इस यात्रा के प्रबंधन की जिम्मेदारी राजेंद्र गहलोत और जगबीर छाबा को सौंपी गई है। वहीं चौथी यात्रा 5 सितंबर को हनुमानगढ़ के प्रसिद्ध गोगा मेड़ी से शुरू होगी। यहां से रवाना होने वाली यात्रा राजस्थान की 50 सीटों को कवर करेगी। गोगा मेड़ी से निकलने वाली इस यात्रा को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी हरी झंडी दिखाएंगे और इस यात्रा का नेतृत्व बीजेपी के पूर्व प्रदेशाध्यक्ष सतीश पुनिया करेंगे। इस यात्रा के प्रबंधन की जिम्मेदारी सीआर चौधरी और श्रवण सिंह बगड़ी को सौंपी गई है। सभी 200 विधानसभा क्षेत्रों से गुजरने वाली बीजेपी की ये परिवर्तन यात्राएं हर रोज 2 से 3 विधानसभा क्षेत्र कवर करेगी। इस दौरान सभी विधानसभा क्षेत्रों में नुक्कड़ सभाएं, स्वागत और अन्य कार्यक्रम होंगे। सभी यात्राओं में हर दिन एक बड़ी सभा भी होगी। यात्रा का समापन 25 सितंबर को जयपुर में होगा। समापन समारोह में खुद पीएम नरेंद्र मोदी मौजूद रहेंगे, जो एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। यात्रा और सियासत का संबंध बहुत ही पुराना रहा है। अतीत की सियासत पर गौर करें तो कई यात्राएं परिवर्तनकारी भी साबित हुई है। बीजेपी ने भी इस परिवर्तन यात्रा के जरिए राजस्थान में परिवर्तन का लक्ष्य निर्धारित किया है।
बहरहाल बीजेपी की यह परिवर्तन यात्रा करीब 20 दिनों तक सूबे की सभी 200 विधानसभा सीटों से होकर गुजरेगी, जिसका समापन 25 सितंबर को जयपुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में होगा। इस परिवर्तन यात्रा के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि 2023 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को जीत हासिल हो, लेकिन ये परिवर्तन यात्राएं बीजेपी को जीत हासिल करने में कितनी कामयाब होंगी, ये फिलहाल भविष्य के गर्भ में है। कैमरा पर्सन विपिन के साथ लखवीर सिंह शेखावत, News18 Delhi.
और चलिए बात करते हैं कांग्रेस में टिकट की दावेदारी की। पहली बार कांग्रेस में बड़े नेता और यहां तक कि दिग्गज मंत्री भी अपनी पसंद के दावेदारी सीटों पर कर रहे हैं। गहलोत कैबिनेट के कई मंत्रियों के बारे में भी इसी तरह की जानकारी मिल रही है। कैबिनेट मंत्री महेश जोशी ने अपने टिकट की दावेदारी आज पेश की हवा महल सीट से, और कई अन्य दावेदार भी यहां पर नजर आए। बृजकिशोर शर्मा, ज्योति खंडेलवाल ने भी अपनी अपनी दावेदारी पेश की, तो रूबी खान ने भी जयपुर शहर कांग्रेस से अपना पर्चा सौंपा।
बड़ी खबर, बड़े नेता मंत्री भी अपनी अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। मंत्री महेश जोशी ने आज हवामहल सीट से अपनी दावेदारी पेश की, तो इसी दौरान उनके साथ ज्योति खंडेलवाल भी नजर आई। उन्होंने भी अपनी दावेदारी इस सीट के साथ साथ शहर की दो अन्य सीटों से भी पेश की है। इसके साथ ही बृजकिशोर शर्मा, रूबी खान, इन्होंने भी अपनी अपनी दावेदारी पेश की है। तो कई बड़े नेता मंत्री अपनी अपनी दावेदारी टिकट को लेकर के पेश कर रहे हैं। और अब अगर डूंगरपुर की बात करें, डूंगरपुर जिले में अब तक सबसे ज्यादा संख्या में दावेदार नजर आए हैं। डूंगरपुर जिले की 4 सीटों के लिए कुल 66 आवेदन मिले हैं। डूंगरपुर सीट में सबसे ज्यादा 23 दावेदारों ने दावेदारी की है, तो सागवाड़ा से 17 उम्मीदवारों ने अपनी दावेदारी पेश की। आसपुर 84 सीट पर 13-13 आवेदन आए हैं। राजसमंद सीट पर टिकट के 12 दावेदार सामने आए हैं। और विधानसभा चुनाव को लेकर बीकानेर में ब्लॉक स्तर पर कांग्रेस ने चुनाव लड़ने के इच्छुक उम्मीदवारों से आवेदन लेने शुरू कर दिए। बीकानेर शहर के 4 ब्लॉक की बैठक में अब तक पूरब और पश्चिम विधानसभा सीट को मिलाकर के 22 लोगों ने अपने विधानसभा चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की है। तो अलग अलग जगहों से दावेदारों की जानकारी सामने आ रही है, क्योंकि इस बार ब्लॉक स्तर पर अपनी दावेदारी पेश करनी होगी और ब्लॉक स्तर का समय निकलने के बाद जिला स्तर पर भी सीधे जाकर के दावेदारी दे सकते हैं।
समय से पहले नाम तय करने और जिताऊ उम्मीदवार की तलाश में जुटी कांग्रेस ने चयन प्रक्रिया शुरू कर दी है। बीकानेर की बात करें तो बीकानेर पश्चिम और बीकानेर पूर्व के लिए कांग्रेस से कई दावेदार सामने आए हैं। बीकानेर पश्चिम के मौजूदा विधायक बीडी कल्ला समेत 6 लोगों ने इसे लेकर अपने आवेदन प्रस्तुत किए हैं। तो चलिए डालते हैं उन दावेदारों पर एक नजर जो बीकानेर पश्चिम से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहते हैं। इनमें पहला नाम खुद बीडी कल्ला का है। इसके अलावा नितिन वात्सस, भीखाराम कडेला, राजकुमार किराड़ू, आनंद जोशी और गुलाम मुस्तफा ने भी चुनाव लड़ने की मंशा जताई है। वहीं बीकानेर पूर्व विधानसभा सीट से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ने के लिए 16 लोगों ने अपने आवेदन दिए हैं। बीकानेर पूर्व से जिन लोगों ने आवेदन दिए हैं उनमें शांतिलाल सेठिया, बाबू जयशंकर जोशी और वल्लभ कोचर शामिल हैं। इसके अलावा सुनीता गौड़, गजेंद्र सांखला, सुमित कोचर, अमीन, सलीम कलर, संजय आचार्य, गुलाम मुस्तफा, आनंद सोढ़ा, एनपी सिंह शेखावत, शशिकांत शर्मा, कर्नल शिशुपाल, मनोज विश्नोई और शिवरी चौधरी शामिल हैं।
अब देखने वाली बात होगी कि बीकानेर पूर्व और पश्चिम विधानसभा सीट के लिए कांग्रेस नेतृत्व किस उम्मीदवार को जिताऊ और टिकाऊ मानता है।
विधानसभा चुनाव को लेकर बीकानेर जिला कांग्रेस पूरी तरह से तैयार है। जिला कांग्रेस की ओर से ब्लॉक लेवल पर अब मीटिंगों का दौर शुरू हो चुका है। पश्चिम और पूर्व विधानसभा सीट को लेकर के ब्लॉक लेवल की मीटिंग में कांग्रेस के नेताओं ने चुनाव लड़ने की मंशा जाहिर की है। बात करें पश्चिम विधानसभा सीट की तो यहाँ से शिक्षा मंत्री डॉक्टर बीडी कल्ला ने एक बार फिर से चुनाव लड़ने की अपनी इच्छा जाहिर की है। बीडी कल्ला के अलावा 5 अन्य नेताओं, नितिन वत्सस के सहित में कई नेताओं ने भी अपनी मंशा जाहिर की है। वहीं दूसरी ओर अगर विधानसभा पूर्व सीट की बात की जाए तो यहाँ से कांग्रेस के 16 नेताओं ने चुनाव लड़ने की अपनी मंशा बताई है। अब देखने वाली बात रहेगी कि कांग्रेस का आला कमान किन जिताऊ और टिकाऊ नेता को टिकट देता है या फिर किस तरीके से यहाँ पर कांग्रेस के हाथ को मजबूती दिलाई जाती है। बीकानेर से News18 Rajasthan के लिए मैं मनीष दादीच।
तो चलिए फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे, आप बने रहिए हमारे साथ।
ये कोई व्यक्तिगत एजेंडा मेरा नहीं है, ये एजेंडा राजस्थान वासी होना चाहिए, तब जाकर के मिशन 2030 कामयाब होगा।
से वो नकल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो तो शासन में आ ही नहीं रहे हैं ना।